आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, कितने Marks पर कौन सा College मिलेगा, कब Drop लेना चाहिए, कौन से course में admission ले लेना चाहिए अगर mbbs में नहीं मिलता है तो, इन सब के बारे में इस वीडियो में विस्तृत चर्चा करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि आपके कितने Marks के according आपको कहां पर admission लेना है। तो ये बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी तीन बुक अवेलेबल हैं। इसमें MCC, ayush, वेटनरी और state quota की बुक अवेलेबल है। इसमें जो MCC की बुक है all india quota की, उसमें all india quota, AIIMS, JIPMER, AFMC, DU, IP internal, central, ESIC, deemed university, central pool quota, ये सारी की सारी फैसिलिटी इसमें हमने दी हुई है। इसके बाद चॉइस लिस्ट दी गई है 2024 की, round wise, category wise cut off दी गई है। इसमें fees और सभी स्टेट्स के बारे में जानकारी दी गई है, Counselling प्रोसेस को समझाया है। तो इस प्रकार से चॉइस लिस्ट में establish year, state, tuition fees वगैरह ये सारा सब कुछ मेंशन किया गया है। और ऐसे ही जो कट ऑफ दी गई है प्रीवियस ईयर की, वो सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है। तो जो प्रीवियस ईयर की कट ऑफ है उसमें आप फिफ्टीन, 10 से 15 Marks ऐड कर लें, वो आपको College मिल सकता है आपके Marks के according. AIIMS वगैरह के बारे में, डीम्ड वगैरह के बारे में, सेंट्रल पूल कोटा बहुत ही अच्छी तरह से समझाया गया है। Counselling प्रोसेस को एक फ्लो चार्ट से समझाया गया है और स्टेट की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। सभी स्टेट्स के बारे में सब कुछ विस्तार से समझाया गया है, कितनी fees है, कितनी पिछले साल की कट ऑफ रही है, कैसे आपने admission लेना है, क्योंकि हर एक स्टेट का Counselling प्रोसेस है वो अलग है। तो सभी स्टेट के Counselling प्रोसेस को समझाया गया है, चॉइस आपने कैसे फिल करना है, स्टेट में डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए उसके बारे में भी समझाया है। ayush और वेटनरी की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। इसको आप हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप मोर में क्लिक करेंगे, यहाँ पर तीनों बुक्स का लिंक दिया गया है। इसको आप हमारी वेबसाइट chopra education dot in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही किसी भी बुक पर क्लिक करेंगे तो आप डाउनलोड पेज पर पहुंच जाएंगे। तो ये जानकारी थी कि आपको अगर Counselling के बारे में जानकारी लेनी है तो ये आपको कहाँ पर मिलेगी। तो इसके लिए जो हमने बुक लिखी है, आप जैसे ही बुक डाउनलोड करेंगे, जो मोबाइल नंबर देंगे हम उस पर आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इनमें मैंने बहुत कुछ जानकारी दे रखी है, ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेंगी ये बुक्स। अभी हम बात करते हैं कि 620, 600, 650, 500, 450, 400, 330 इन Marks पर कहां पर किस कैंडिडेट को कितनी fees पर College मिल सकता है। तो मैं आपको सबसे पहले बताऊं कि जो इस साल का एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, मैं मान रहा हूं वो एक्सपेक्टेड कट ऑफ 620 है, यानी कि 620 पर मैं मान रहा हूं कि आपको 620 के अबोव Marks वाले कैंडिडेट को College मिल जाएगी इस साल, ऐसा मेरा मानना है।
तो जो 620 के ऊपर के कैंडिडेट्स हैं उनको तो टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, उनको government medical college मिलने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। ऐसे कैंडिडेट भी होते हैं जिनके बॉर्डर लाइन पे Marks होते हैं, उनको कॉलेज मिलने वाली भी होती है, लेकिन फिर भी वो Drop लेते हैं अच्छी कॉलेज के लिए। तो मैं उन कैंडिडेट को सजेस्ट करूँगा कि आपको अगर इस साल government College मिल रहा है तो आप अवश्य लेना चाहिए, चाहे वो नागालैंड, आसाम, जे के कहीं का भी आपको mbbs का government College मिल जाए जिसकी आप fees अफोर्ड कर सकते हैं। हालाँकि government कॉलेजेस की तो fees कम ही है कुछ कॉलेजेस को छोड़ के, जैसे गुजरात की जीएमईआरएस की कॉलेज है, तीन लाख तीस हजार fees है उनकी, और दो तीन कॉलेज और हैं जिनकी fees ज्यादा है। तो अगर government College की fees आप अफोर्ड कर सकते हैं तो वो आपको कॉलेज इस बार लेना चाहिए। इस रेंज में आते हुए अगर आपको इस बार कॉलेज मिल रही है तो Drop लेने की कभी नहीं सोचना चाहिए।
सुबह के ग्यारह बजे।
कारण ये होता है कि क्या पता अगले साल क्या हो। जैसे एक तो ये रूमर फैल रहा है पेपर लीक का, दूसरा आप बीमार भी हो सकते हैं Exam में, पेपर खराब भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो आपको मौका मिल रहा है इस बार तो लेना ही है। उन बच्चों को Drop नहीं लेना है जिनको इस बार government College मिल रही है ऑल इंडिया में, चाहे वो कहीं भी मिले। तो मैं मान रहा हूं कि 620 से ऊपर वाले कैंडिडेट्स को कॉलेज मिल जाएगी, ऐसा मेरा मानना है। तो उनको तो कुछ भी नहीं करना है, अभी वेट करना है Result का जिन कैंडिडेट के 620 हैं। जिन कैंडिडेट के 615 से लेकर के 620 तक हैं, मैं यहाँ पर जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूं। ये जो मैंने कट ऑफ दे रखी है वो कट ऑफ मैं कैटेगरी वाइज नीचे दोबारा बता दूंगा। तो ये जनरल कैटेगरी का एग्जांपल लेके दे रहा हूं, जो मैंने कट ऑफ बताई है वो अपने कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप कट ऑफ देख के ये डिसाइड कर लेना। तो जो 615 से लेकर के 620 के बीच में जो स्टूडेंट है, 615 से लेकर के 620 के बीच में जो स्टूडेंट हैं वो अभी वेट कर लें, वो अभी बॉर्डर लाइन पे हैं, वो कोई decision ना लें कि मैं Drop लूं या ना लूं या क्या करूं। अभी वो Result का वेट करें। Result में एक बार रैंक देखें। मैं बार बार बोलता हूं कि इस बार की जो रैंक होगी वो अनएक्सपेक्टेड रैंक होगी, बहुत रैंक के काफी रहने वाले हैं। मैंने भी Marks वर्सेज रैंक का वीडियो बनाया, हो सकता है उससे भी ज्यादा रैंक चली जाए इस बार। तो आप अभी ये कैंडिडेट 615 से लेकर के 620 के बीच में जो कैंडिडेट हैं वो अभी वेट कर लें, Result का वेट कर लें। अभी ऐसे कैंडिडेट जो 600 से लेकर के 615 तक हैं, 600 से लेके 615 तक हैं, या फिर 610 से 615 वाले कैंडिडेट भी अभी वेट कर सकते हैं Result का। एक बार वो भी Result का वेट कर ले, रैंक का वेट कर ले, उसके बाद में Result के बाद में decision ले। 610 से अबोव वाले स्टूडेंट। बात करें 600 से लेकर के 600 से लेकर के 610 के स्टूडेंट, इनको क्या करना चाहिए? अगर ये स्टूडेंट्स इनके ड्रॉप कम हुए हैं और private कॉलेजेस की fees वो अफोर्ड नहीं कर सकते, वो कैंडिडेट इनको यहाँ पर Drop ले लेना चाहिए, अभी से पढ़ाई स्टार्ट कर देनी चाहिए। जिनके 600 से लेके 610 तक Marks हैं, वो private की fees अफोर्ड नहीं कर सकते और mbbs के अलावा bds, bms, bhms और वेटनरी में admission नहीं लेना चाहते, सिर्फ mbbs में ही admission लेना चाहते हैं, तो जिन कैंडिडेट के 600 से लेके 610 तक Marks हैं वो अभी से पढ़ाई शुरू कर दें और NEET 25 का Exam एक स्ट्रेंथ के साथ में दें। मैं कहता हूं उनका सिलेक्शन तो श्योर होगा ही होगा, उनको AIIMS न्यू दिल्ली मिलने के चांसेज हैं पूरे पूरे। अब यहां तक बात होगी 600 से लेके 610 तक, यानी कि 600 से ऊपर वाले स्टूडेंट्स के बारे में मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। अब ऐसे स्टूडेंट जो बॉर्डर लाइन पे तो हैं, 615 आ रहा है, 600 के बीच में है या 600 से नीचे वाले भी हैं, जो मैंने पिछले वीडियो में भी ayush वेटनरी और bds की कट ऑफ प्रेडिक्ट की थी, इसमें भी बता दूंगा वो कट ऑफ। अगर उस रेंज में वो स्टूडेंट आते हैं, उनके Drop ज्यादा हो गए, इस बार mbbs में admission नहीं मिल रहा है, तो वो कैंडिडेट अपने डिजायर्ड course में admission ले सकते हैं जिनका 620 से नीचे का स्कोर है, नीचे का स्कोर है, mbbs में उनको admission नहीं मिल रहा है, Drop उनकी ज्यादा हो गए हैं, इस बार किसी course में admission लेना ही है तो मैंने कट ऑफ प्रेडिक्ट कर रखी है, उसके अकॉर्डिंग वो अपना इसमें अगर admission लेना चाहते हैं तो वेट कर ले Result तक। जो मैंने कट ऑफ प्रेडिक्ट की है मैं आगे भी बता दूंगा, इन कोर्सेज की कट ऑफ दोबारा बता दूंगा। अब ऐसे कैंडिडेट भी होते हैं जो private की fees अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, private की fees अफोर्ड नहीं कर सकते, बाकी कोई से भी किसी भी में admission नहीं लेना चाहते, सिर्फ mbbs करना चाहते हैं, तो ऐसे कैंडिडेट जिनके 250 से अबोव Marks हैं या 350 से अबोव Marks हैं, वो Drop ले सकते हैं, mbbs के लिए Drop ले सकते हैं। क्योंकि अगर आपके 250 से डाउन Marks हैं और फिर आप सोच रहे हैं कि आपके एकाएक Marks 620, 650 हो जाएंगे, ये होता नहीं है ऐसा। मैंने प्रीवियस ईयर में ऐसा देखा नहीं है। हालांकि किसी का पेपर खराब हो गया हो, किसी का पेपर छूट गया हो, वो बात अलग है, लेकिन जिनके टेस्टों में भी जो प्रैक्टिस टेस्ट थे, डीपीपी थे, या जो टेस्ट सीरीज में भी अगर जिनके 250 से 300 तक आ रहे थे उनके Marks इस बार, और वो सिर्फ mbbs में ही admission लेना चाहते हैं, तो ऐसे स्टूडेंट्स को जो 300 से ऊपर के हैं उनको Drop लेना चाहिए, बाकी को 250 से नीचे वाले स्टूडेंट्स को अलग स्ट्रीम चुन लेनी चाहिए। उनको या तो वो अगर private की fees अफोर्ड कर सकते हैं, private में ले सकते हैं, private की इतनी ज़्यादा नहीं fees अफोर्ड कर सकते हैं तो private वेटनरी भी होता है, private bds भी होता है, कम fees होती है, private ayush भी होता है, तो इनमें वो अभी admission ले सकते हैं इसी साल, नहीं तो वो साल बर्बाद करके फिर अगली बार भी हो सकता है उनको private वेटनरी, बीएमएस या फिर ayush या फिर bds में admission लेना पड़े। तो ऐसे कैंडिडेट जिनके 250 से 300 के बीच में हैं, वो या तो private BDS, AYUSH, veterinary choose कर लें या फिर अदर कोई स्ट्रीम चेंज कर लें अपना, medical के अलावा अदर है या फिर बीएससी नर्सिंग है या फिर अदर पैरामेडिकल course है, उनमें ये अपना admission ले लें। अब 300 से लेकर के 600 तक के स्टूडेंट या 620 के स्टूडेंट, 300 से लेके 620 के स्टूडेंट जो एक जज्बा रखते हैं कि मेरे को admission तो mbbs में ही लेना है, लेकिन मैं बहुत अच्छी तरीके से तैयारी करके एक स्कोर खड़ा करूंगा साढ़े छह सौ का, छह सौ साठ का, वो स्टूडेंट यहाँ Drop कर सकते हैं, उनके अंदर एक जज्बा है तब। अदरवाइज अपना स्ट्रीम वो भी चेंज कर लें या फिर ayush वेटनरी वगैरह में जहां उनका admission होता है, अगर वो private की fees अफोर्ड कर सकते हैं तो private में admission ले लें। अब बात करें हम private कॉलेजेस की, तो जिनका मैंने जो कट ऑफ बताया है 620 बताया है और 610 के कैंडिडेट अभी तक वेट कर सकते हैं। इनसे जो नीचे वाले कैंडिडेट्स हैं उनका क्वालिफाइंग कट ऑफ तक का admission हो जाता है Deemed University में, लेकिन Deemed University की fees बहुत ज्यादा है। जो स्टूडेंट क्वालिफाइंग Marks में आ रहे हैं उनका Deemed University में admission सभी का हो जाएगा, लेकिन fees ज्यादा है, वो fees अफोर्ड कर सकते हैं तो वो अपनी Deemed University चुन लें। मैंने बुक में, ऑल इंडिया की बुक में Deemed University की fees और उसकी कट ऑफ भी दे रखी है। ये अलग-अलग fees, अलग-अलग कट ऑफ, अलग-अलग Marks पर रहती है। अगर किसके काफी ज्यादा Marks हैं तो उसको कम fees की College मिल जाती है, कम Marks वाले को सबसे हाई fees की College मिल सकती है। तो जिनके Marks साढ़े पांच सौ तक हैं उनको सिम्बायोसिस वगैरह, केएमसी मणिपाल, केएमसी मैंगलोर, हेगड़े, तो इस प्रकार की ये कॉलेजें मिल सकती हैं। 500 नंबर पर भी मिल सकती हैं, भुवनेश्वर मिल सकता है, साढ़े चार सौ पर भी कॉलेजें मिल सकती हैं। तो Deemed University में सारे कैंडिडेट्स को College मिल जाएंगी, लेकिन उनकी fees के रैंक के अकॉर्डिंग, fees के अकॉर्डिंग College सेट कर सकते हैं अपना Deemed University में। तो डीम्ड एक ऐसा ऑप्शन है जिसमें हर एक स्टूडेंट को College मिल सकती है अगर आप fees अफोर्ड कर सकते हैं तो। अब बात करें स्टेट के private कॉलेजेस की, तो स्टेट के private कॉलेजेस में अगर जिन कैंडिडेट्स के Marks 520 से ऊपर हैं, जिन कैंडिडेट्स के Marks 520 से ऊपर हैं और उनका कहीं government mbbs में admission नहीं हो सकता है, 500 से लेकर के 520 तक ऐसे कैंडिडेट यूज़ कर सकते हैं state open state. Open state में admission ले सकते हैं। कर्नाटक हो गया, कर्नाटक में ले सकते हैं ये, प्लस छत्तीसगढ़ में ले सकते हैं ये, प्लस त्रिपुरा में admission ले सकते हैं जो जिनका Marks 500 से 520 के ऊपर वाले स्टूडेंट हैं, मतलब 540, 560, 580, अगर इनकी fees वो अफोर्ड कर सकते हैं तो। fees यहाँ मैं बता देता हूँ, कर्नाटक में आपकी fees 13 लाख पर ईयर पड़ेगी, साढ़े चार साल की fees लगती है। छत्तीसगढ़ में भी सेम fees पड़ेगी, वो भी साढ़े चार साल की लगती है। त्रिपुरा में भी सेम fees पड़ेगी, वो भी साढ़े चार लाख की पड़ती है, साढ़े चार साल की पड़ती है। यानी कि आपके Marks 500 से ऊपर आ रहे हैं, government College नहीं मिल रही है, आप 13 लाख पर ईयर अफोर्ड कर सकते हैं तो इन तीन स्टेट में admission ले सकते हैं private कॉलेजेस में ओपन कोटा के तहत। अब ऐसे कैंडिडेट जिनके Marks 530 से ऊपर आ रहे हैं, जिनके Marks 530 से ऊपर आ रहे हैं, mbbs में ही admission लेना चाहते हैं, government College उनको मिल नहीं रही है, government mbbs, वो केरला का ऑप्शन सेट कर सकते हैं। 10 लाख के नियर बाई fees पड़ेगी, सब कुछ मिला के 10 लाख रुपए पर ईयर fees पड़ेगी, साढ़े चार साल की fees यहाँ भी लगती है। अब इनसे और नीचे Marks वाले कैंडिडेट हैं, तो इस बार मान रहे हैं हम 260 Marks, 260 Marks यूपी की कट ऑफ रह सकती है private कॉलेजेस की, जहाँ पर हर कोई admission ले सकता है। तो जिन कैंडिडेट्स के 260 से अबोव Marks हैं, government College में कहीं admission नहीं मिल रहा है और वो mbbs ही लेना चाहते हैं, वो कैंडिडेट यूपी स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं। 15 लाख पर ईयर fees पड़ने की पॉसिबिलिटी है और यहाँ साढ़े चार साल की fees ही लगती है यहाँ पर। अब इससे भी कम Marks वाले कैंडिडेट हैं, 250 से कम Marks वाले कैंडिडेट हैं, वो भी कैंडिडेट को seat मिल सकती है, उनकी fees का बजट ज्यादा पड़ेगा। एक तो मैंने Deemed University बताया है, उसके अलावा आप पौंडीचेरी स्टेट भी सिलेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद में आप उत्तराखंड स्टेट भी सिलेक्ट कर सकते हैं और हिमाचल भी सिलेक्ट कर सकते हैं, वेस्ट बंगाल भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट जिनके क्वालिफाइंग Marks हैं वो ये स्टेट भी सेलेक्ट कर सकते हैं और Deemed University सेलेक्ट कर सकते हैं जिनको government College मिलने के आसार नहीं हैं ऐसे स्टूडेंट। तो इन सब के बारे में मैंने आपको बता दिया है, fees के बारे में बता दिया है कि कोई स्टूडेंट के कितने Marks से कितनी fees वो अफोर्ड कर सकता है, तो कहां पर उसके admission के चांसेस हैं। बिहार में भी आपको 270 से लेकर के 300 से ऊपर वाले कैंडिडेट्स को seat मिल सकती है ओपन स्टेट में, ओपन बिहार भी ओपन स्टेट है, और 250 तक भी मिल सकती है बिहार में, यानी कि यूपी की कट ऑफ से बिहार की कट ऑफ डाउन ही रहती है हमेशा। ये स्टेट वाइज वीडियो मैं आपको अलग से एक बना के बता दूंगा कि कौन से स्टेट में कितनी कट ऑफ जाएगी, स्टेट का एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा तो आपको इसका एक आइडिया हो जाएगा इसमें।
तो अब बात करते हैं कि अगर आपका अगर आपका स्कोर इतना नहीं आ रहा, ज़्यादा नहीं आ रहा है और आप के ड्रॉप ज़्यादा हो गए हैं तो आप ayush वेटनरी bds में भी admission ले सकते हैं। कितने Marks पर admission हो जाएगा, ये मैं आपको यहाँ पर कट ऑफ़ बता देता हूँ। हालाँकि मैंने कट ऑफ़ का वीडियो बना दिया है अलग से, सेपरेट वीडियो बना दिया है कट ऑफ़ का, फिर भी मैं आपको कट ऑफ़ बता देता हूँ कि कितने Marks पर आपको यहाँ पर seat मिल जाएगी। तो इसमें एक बार हम यहाँ पर कट ऑफ़ देख लेते हैं सभी कोर्सेज की। तो देखो, ये तो है कट ऑफ़ ayush की। अगर आपके इस कैटेगरी में इतने नंबर आ रहे हैं, इतने Marks आ रहे हैं, जो आप जिस कैटेगरी से हैं, वेटनरी में इतने Marks आ रहे हैं, तो आप ले सकते हैं ayush और वेटनरी चूज़ कर सकते हैं। अगर government में आपका mbbs में नहीं हो रहा है और private की fees अफोर्ड नहीं कर सकते, तो ये भी course खराब नहीं है। इन course में भी आप अपना कैरियर बना सकते हैं। ये course भी अच्छे course हैं। पढ़ने वाला स्टूडेंट कहीं भी किसी भी course में अच्छा कैरियर बना सकता है। और इसके बाद में अगर bds की और BSc Nursing की बात करें तो आपके इतने Marks आ रहे हैं तो आप इनमें चांस ले सकते हैं। अदरवाइज आप फैसला कर लें Drop का। fees मैंने आपको बता दी है, जो डीम्ड की fees पड़ती है वो काफ़ी ज़्यादा पड़ती है। अगर आपके Marks 550 तक हैं तो आपकी fees से 20 लाख तक पड़ सकती है। और इसमें कुछ ऐसे College हैं जो 15 से 70 लाख तक भी पड़ सकती है, उसमें 17 लाख तक या 20 लाख तक भी पड़ सकती है। अलग अलग College की अलग अलग fees है। सिम्बोसिस की fees 10 लाख से स्टार्ट होती है, मणिपाल की 19 लाख तकरीबन fees है इसमें, तो Marks के अकॉर्डिंग है। श्री रामचंद्रा है 25 लाख पर ईयर है, पुणे की डीवाई पाटिल की 25 26 लाख fees है उसमें। तो ये ये मैंने बुक में दे रखी है सारा, आप उसमें एक Idea ले सकते हैं। तो ये तो थी bds की। अब मैं आपको बता दूँ कि ये जो मैंने कट ऑफ प्रेडिक्ट की है वो ये कट ऑफ है। इससे नीचे वाले स्टूडेंट को क्या करना है ये मैंने आपको बता दिया है, इससे ऊपर वाले स्टूडेंट को क्या करना है मैंने आपको बता दिया है। तो अपने कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप डिसाइड कर लें कि आपको कहाँ admission लेना है और Drop लेना है या नहीं लेना है। मैं आपको ये बता दूँ कि अगर आपके अंदर एक जज्बा है कि मेरे को कुछ करना ही है तो Drop ले सकते हैं आप, लेकिन अगर आपके Drop ज्यादा हो गए, Marks बढ़ नहीं रहे, तो आप Drop लेने से कोई फायदा नहीं है। या तो आप स्ट्रीम चेंज कर लें या फिर आप अदर कोर्सेज में admission ले लें। अगर आप fees अफोर्ड कर सकते हैं तो private वगैरह में admission ले लें। तो ये जानकारी थी कितने Marks में कहाँ admission मिल सकता है, किन स्टूडेंट को Drop लेना चाहिए, किन को नहीं लेना चाहिए। देखो ये decision आपको लेना है, हम आपको ये decision लेके नहीं बताएँगे कि आप यही कर लो। हमने आपको एक लाइन बता दी है, उसके अकॉर्डिंग आप अपना decision खुद लें। और ये decision अपने पेरेंट्स के साथ बैठ के, देखो आपके जो रिश्तेदार हैं, आपके जो पड़ोसी हैं, आपके कभी साथ नहीं आएँगे। आपका जो नजदीकी रिश्तेदार है, जिसको आप भुआ फूफा ये जो बोलते हैं, ये आपके बिल्कुल काम नहीं आएँगे। इनको बैठा के आप कभी decision मत लेना। अपने पेरेंट्स को, मदर फादर को बैठा के उनके सामने आप डिसीजन लो, अपने ब्रदर, सिस्टर, मदर, फादर यही कैंडिडेट होने चाहिए डिसीजन लेने वाले। बाकी आप किसी पड़ोसी के कहने में नहीं आना है आपको, न किसी रिश्तेदार के कहने में आना है, चाहे वो कितना ही करीबी रिश्तेदार हो। कोई नहीं चाहता आप डॉक्टर बन जाओ, कोई नहीं चाहता आप प्रोग्रेस करो, बाहर से कुछ और बोलेंगे, उनके अंदर कुछ और होगा, तो फिर आपके जो डिसीजन, आप जो डिसीजन लोगे वो ठीक तरीके से ले नहीं पाओगे। कोई कुछ बोलेगा आपको तो कोई कुछ बोलेगा। डिसीजन लेना है आपने अपने खुद लेना है, मदर फादर की हेल्प लेनी है और उसके बाद में आगे डिसीजन लेना है कि मेरे को क्या करना है। मैं आपको एक चीज बता दूं, गलत कदम कभी नहीं उठाना है। ये आपकी जो लाइफ है उसमें यही एक एग्जाम नहीं है, और भी बहुत रास्ते हैं, आप दूसरे फील्ड में भी जा सकते हैं, वहां भी बहुत अपॉर्चुनिटी है, अलग फील्ड में भी अपॉर्चुनिटी है। ये नहीं है कि मेरे को ये mbbs नहीं मिला तो कुछ नहीं मिला, यही सब कुछ है, ऐसा कुछ नहीं है। आप किसी अदर फील्ड में भी अपना करियर बना सकते हैं। तो डिसीजन खुद लें, एक दृढ़ डिसीजन लिया हुआ उसमें कभी पछतावा नहीं होता है। सोच समझ के डिसीजन लें। हमारी हेल्प की जरूरत होती है तो आप हमारी हेल्प भी ले सकते हैं पेड Counselling से। तो मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ नई जानकारी में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।